हे एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम History Domain के कुछ MCQs Discuss करेंगे एंड इसके अंदर PYQs भी इंक्लूडेड हैं। 50 MCQs यहाँ पर मैंने सिलेक्ट करे हैं, top MCQs हैं, इंपॉर्टेंट है काफ़ी, right. So this video is very important for all CUET aspirants. तो यहाँ पर आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है, नोटबुक निकाल के निकाल के बैठ जाओ, जो भी आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा उसको नोट डाउन करना है और क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करना है, बाद में आपको स्कोर कमेंट में बताना है। तो 250 में से आप स्कोर मुझे कमेंट में बताओगे। एक क्वेश्चन 5 मार्क का है, सही करने के 5 मार्क्स दोगे और गलत करने के माइनस वन मार्क्स आपको अपने कट करने हैं। उसके बाद अपना स्कोर बताना। बाय the way आपकी फाइनल एग्जाम में आपको मिलेंगे देखने को 50 MCQs ही आएंगे, 50 MCQs ही आएंगे, आपको उनमें से 40 MCQs को अटैम्प्ट करना है, ठीक है। और यहाँ पर 200 मार्क्स का रहने वाला है, लेकिन इसको आप 250 मार्क्स का लेके चलो और उसके अकॉर्डिंग आपको अटैम्प्ट करके अपना स्कोर मुझे कॉमेंट में बताना है, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं विद आवर क्वेश्चन नंबर 1। बाकी आपको और बेस्ट लेवल के MCQs चाहिए एंड सॉल्व सैम्पल पेपर्स चाहिए तो आप दिशा पब्लिकेशन की बुक बाय कर सकते हो। ये रही दिशा पब्लिकेशन की history एंड ज्योग्राफी की book for your CUET exam. In books के अंदर आपको सभी चैप्टर्स के नोट्स मिल जाएंगे इन वन लाइनर फॉर्मेट, जिनके थ्रू आप अपना क्विक रिवीजन कर सकते हो। 1500 प्लस MCQs मिल जाएंगे with hints and detailed solutions, और हर टाइप के MCQs को यहाँ पर कवर किया गया है जिनके थ्रू आप अपनी अच्छी प्रैक्टिस कर सकते हो। इसमें PYQs भी इंक्लूड है from 2017 to 2022 all sets. And यहाँ पर आपको 10 मॉक टेस्ट भी मिल जाएंगे for practice which are based on 2022 pattern. NTA की गाइडलाइंस को प्रॉपर तरीके से फॉलो किया गया है और सेम बुक अवेलेबल है जनरल टेस्ट के लिए एंड यहाँ पर कॉम्बो भी अवेलेबल है। तो ये बुक्स रहने वाली है one stop solution to crack CUET। अगर आपको बुक्स बाय करनी है तो आपको बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ पर है, which of the following Harappan civilization sites are presently outside India. Question आया, इसको पॉज करके अटैम्प्ट कर लो। यहाँ पर मैं ज़्यादा रुकूंगा नहीं ताकि वीडियो बड़ी ना हो जाए, ठीक है। पॉज करके अटैम्प्ट कर लेना, उसके बाद मैं आपको आंसर शो करूंगा। Which of the following Harappan civilization site जो कि इंडिया के बाहर है, कौन सी है? कालीबंगन, शॉटुघाई, चाणूदारो, लोथल। तो देखो कालीबंगन हम देखते हैं कौन सी कहाँ पर है, राजस्थान में यानी इंडिया में। Shortugai is in Afghanistan and Chanhudaro is in Pakistan, right. And Lothal is also in यहाँ पर गुजरात। तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा कि जो बी एंड सी है वो इंडिया के बाहर है, तो करेक्ट आंसर इसका बी एंड सी हो जाएगा। अब देखो कोई भी क्वेश्चन है ना, एक क्वेश्चन के अंदर से और भी क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आपको जो भी इंफॉर्मेशन बता रहा हूँ एक तरीके से आप इनको टॉपिक समझ लो, जो इंपॉर्टेंट लाइन समझ लो किताब की, अपनी बुक की, ठीक है। तो आपको उसके अकॉर्डिंग लेके चलना है। जो भी इंफॉर्मेशन मिल रही है, MCQs देखो कहीं से भी बन सकता है, तो आपको जो भी इंफॉर्मेशन मिल रही है आप उसको ले लो, अपने दिमाग में रख लो। तो जो प्रयाग प्रशस्ति है जिसको इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन भी कहते हैं, इसको कंपोज किया संस्कृत में by Harisena. And Harisena court poet है किंग किंग के, ठीक है, king Samudragupta, king Ashoka, king Chandragupta Maurya, king Kanishka. तो किंग यहाँ पर समु-, समुद्रगुप्त। तो Prayag Prashasti also known as Allahabad pillar inscription compose किया हरिसेन ने, who was the court poet of king Samudragupta and Sanskrit के अंदर, राइट।
अब देखो इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बता दूं। आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर जो अर्थशास्त्र नाम की किताब है उसको चाणक्य कौटिल्य, जिनको हम बोलते हैं कौटिल्य भी बोलते हैं, तो इन्होंने लिखा है, ठीक है। इंडिका नाम की किताब बाय द मेघस्थनीज। एंड यहाँ पर एक और किताब है हर्षचरिता। आई होप, uh, मुझे लगता है कि आप में से काफ़ी बच्चों को इस इनके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है, पता होगा हर्षचरिता के बारे में। तो हर्षचरिता के बारे में आपकी बुक के अंदर जो बॉक्स गिवन है उसमें गिवन है। तो हर्षचरिता किताब है जो कि हर्षवर्धन के बारे में है एंड इसको लिखा किसने, बाणभट्ट ने, who was the court poet of Harshavardhana, right. और हर्षवर्धन, हर, Harshavardhana was the ruler of Vardhana dynasty, जो कि आपको देखने को मिलेगी गुप्ता एम्पायर की फॉल होने के बाद आती है, पावर में आती है। क्वेश्चन नंबर थर्ड यहाँ पर है, where did the early Bhakti movement originate from. तो कहाँ से भक्ति मूवमेंट ओरिजिनेट हुए, South India, North India, the West, both one and three. तो जो भक्ति मूवमेंट था वो कहाँ से स्टार्ट हुआ, साउथ इंडिया से। हमने देखा था ना अलवर्स एंड नयानर्स, तो जो साउथ इंडिया है वहाँ से ये जो भक्ति मूवमेंट है ये स्टार्ट होता है। अलवर्स एंड नयानर्स बिलोंग करते थे तमिलनाडु को। क्वेश्चन नंबर फोर है, Vithala was the principal deity in Vithala temple, Vithala was the incarnation of Lord. तो यहाँ पर विथाला जो है प्रिंसिपल डीटी है विथाला टेम्पल के, तो विथाला किसके इनकारनेशन है, अवतार हैं, तो लॉर्ड किसके हैं बताओ मुझे, लॉर्ड विष्णु के हैं, ठीक है। एंड यहाँ पर एक और हमें टेम्पल मिलता है विरूपक्षा टेम्पल, उसके जो मेन डीटी है that is यहाँ पर शिवा, विरूपक्षा, ठीक है, जो कि हम बोल सकते हैं शिवा ही हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर है, when did Akbar build a new capital at Fatehpur Sikri. तो अकबर कब यहाँ पर नई जो कैपिटल बिल्ड करते हैं फतेहपुर सिकरी पे। देखो यहाँ पर हमारे कुछ चैप्टर्स थे जो कि हमने बोर्ड में नहीं पढ़े बोर्ड एग्जाम के दौरान, ठीक है, हमारे सिलेबस में नहीं थे, उनसे रिलेटेड मैंने ज़्यादा MCQs यहाँ पर डाले हैं ताकि आपके माइंड में क्लैरिटी आए और वहाँ से भी आप MCQs अपने कर पाओ। तो when did Akbar build a new capital at Fatehpur Sikri, तो यहाँ पर फिफ्टीन हंड्रेड, ठीक है, फिफ्टीन ट्वेंटीज़, यहाँ पर फिफ्टीन सेवेंटीज़ के दौरान, सेवनटीन फिफ्टीज़। तो जो करेक्ट आंसर इसका होगा, तो जो हमें फाइव का आंसर देखने को मिलेगा that will be C, fifteen seventies, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कैपिटल को लगातार शिफ्ट करा जाता था, तो फिफ्टीन एटी फाइव के अंदर क्या होता है, यहाँ पर जो कैपिटल है उसको ट्रांसफर कर दिया जाता है टू लाहौर, ठीक है, आपकी बुक में गिवन है इसलिए मैं बता दे रहा हूँ। सिक्सटीन फोर्टी एट के अंदर जो कैपिटल है उसको ट्रांसफर करा जाता है आगरा से शाहजहानाबाद, आपको पता होना चाहिए, राइट, दोनों डेट आपको पता होनी चाहिए एंड कहाँ पर जो कैपिटल है उसको शिफ्ट किया गया। Question number six, a physician who came to India and served in the Bengal medical service was. तो एक फिजिशियन जो कि इंडिया में आते हैं और वो सर्व करते हैं in the Bengal medical service was, यहाँ पर एडवर्ड बेलफोर, यहाँ पर Francis Buchanan, Mahtab Chand and William Griffith. So Francis Buchanan.
Question number 7, who introduce zamindari system? तो किसने इंट्रोड्यूस किया जमींदारी सिस्टम को? तो इसको इंट्रोड्यूस करते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस एंड 1793 के अंदर इसको परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम भी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 8, किस ईयर में यहाँ पर सती सिस्टम को एबोलिश किया गया? सो इसको एबोलिश किया गया था 1829 के अंदर। सो 1829 में एबोलिश किया गया एंड जो विडो रिमैरिज है उसको लीगलाइज किया गया कि अब जो विडो है वो भी शादी कर सकती है, जो कि पहले अलाउ नहीं था, वो किया गया 1856 के अंदर। दोनों डेट्स आपको याद रखनी है। Question number 9, when did, when did the Jallianwala Bagh incident occur? तो कब होता है? अप्रैल 1909, अप्रैल 1929, अप्रैल 13 1939, अप्रैल 1919। सो अप्रैल यहाँ पर 1919 में होता है। तो यहाँ पर रॉलेट एक्ट लाया जाता है अंग्रेजों के द्वारा, ठीक है। उसके बाद हम सत्याग्रह मूवमेंट स्टार्ट करते हैं महात्मा गांधी। उसके बाद यहाँ पर इसको क्रश करने के लिए जलियांवाला बाग इंसिडेंट करवाया जाता है एंड यहाँ पर जनरल डायर क्या कर देते हैं, एंट्रेंस को ब्लॉक कर देते हैं जलियांवाला बाग के और यहाँ पर ऑर्डर कर देते हैं, आ, कि, किसके, आ, किससे ऑर्डर कर देते हैं अपने ट्रूप्स को कि फायर करो। काफ़ी लोग मारे जाते हैं इसके अंदर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 यहाँ पर है, Mahatma Gandhi undertook fast unto death in 1932 mainly because. तो वो यहाँ पर क्या करते हैं, महात्मा गांधी, अ, जो क्या करते हैं, फास्ट रखते हैं अनटू डेथ इन 1932, किस वजह से? Round table conference failed to satisfy Indian political aspirations, Congress and the Muslim League had differences of opinion, Ramsay MacDonald announced the communal award, none of the statement. तो करेक्ट आंसर थर्ड होगा। रामसे मैकडोनल्ड क्या करते हैं, कम्युनल अवार्ड लेकर आ रहे थे 1932 के अंदर, तो वो अनाउंस कर देते हैं। कम्युनल अवार्ड के अंदर ये बोलते हैं कि जो सेपरेट इलेक्टोरेट है उसको हम जो डिप्रेस्ड क्लासेस हैं उनको भी देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पर महात्मा गांधी को लगता है कि भाई ये तो हमारी यूनिटी को ब्रेक करने की कोशिश कर रहे हैं, पहले ये हिंदूज, पहले हम बोल सकते हैं मु-, मुस्लिम के लिए ले आए, और भी जो रिलीजियस कम्युनिटीज़ हैं उनके लिए सेपरेट इलेक्टोरेट लेकर आ गए। अब हिंदूज के अंदर यहाँ पर ये क्या कर रहे हैं, यूनिटी ब्रेक करना चाह रहे हैं। तो वो यहाँ पर एक तरीके से क्या करते हैं, गांधी जी को ये बहुत बेकार चीज़ लगती है। तो उसके बाद ही 1932 के अंदर जो पूना पैक्ट है वो साइन होता है, ठीक है। आपको I hope इसके बारे में पता होगा, ठीक है। किसके बीच में, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर एंड यहाँ पर plus Mahatma Gandhi. Question number 11 है, the idea of a constituent assembly was put forward for the first time by. तो जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का आइडिया है वो किसने रखा था? So M N Roy, B R Ambedkar, doctor Rajendra Prasad, Sardar Vallabh Bhai Patel. So M N Roy, ठीक है। और यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कई सारे इंपॉर्टेंट लीडर्स थे हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, उन्होंने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। जैसे कि यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, ये क्या करते हैं, ये यहाँ पर हम बोल सकते हैं ये ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन देते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ ये बताते हैं कि हमारा नेशनल फ्लैग किस प्रकार का होगा। राजेंद्र प्रसाद हम बोल सकते हैं वो, वो कौन थे, वो यहाँ पर प्रेसिडेंट थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के। एंड बी आर अंबेडकर कौन थे, B R Ambedkar was the chairman of the drafting committee, right. तो और उसके साथ साथ बी एन राव के बारे में आपको पता होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर थे to the government of India. S N Mukherjee was, अ, यहाँ पर एस एन मुखर्जी यहाँ पर क्या थे, was the chief draftsman to the constituent assembly. तो आपको इतनी इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए, क्वेश्चन बन जाता है।
Question number 12, Ibadat Khana at Fatehpur Sikri was. तो जो इबादत खाना है फतेहपुर सिकरी में वो क्या है? तो यहाँ पर पढ़ो आप, रीड करो। The mosque for the use of royal family, Akbar's private prayer chamber, the hall in which Akbar held discussion with scholars of various religions, and यहाँ पर the room in which the nobles belonging to different religions gather to discuss religious affairs. तो इबादत खाना यहाँ पर कौन स्टार्ट करते हैं? अकबर स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर क्या था, ये एक हॉल था जिसमें अकबर क्या करते थे, डिस्कशन क्या करते थे जो भी स्कॉलर्स हैं दू-, दूसरे रिलीजन के, उनके साथ बैठ के। देखो अकबर यहाँ पर क्या करते हैं, सुलह कुल की पॉलिसी भी लेकर आते हैं जिसके अंदर वो बोलते हैं कि अब मैं सारे रिलीजन को freedom of speech and expression दे रहा हूँ, राइट, और एब्सोल्यूट पीस की बात की जाती है इसके अंदर। तो एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि अकबर यहाँ पर एक तरीके से उनकी जो पॉलिसी थी रिलीजन के प्रति वो इस प्रकार की थी, ठीक है, उन्होंने सारे रिलीजन को अलाउ किया, राइट। तो इबादत खाना के अंदर एक हॉल था ये, और यहाँ पर अकबर क्या करते थे, जो भी स्कॉलर्स हैं अलग अलग रिलीजन के उनके साथ मिलकर डिस्कशन करते थे। Question number 13, the halls in the temple were used for. तो जो हॉल्स है टेम्पल में उनको यूज़ कराता था as venue for marriage, political meetings के लिए, जो सेलिब्रेट करने के लिए marriage of deities and none of the above. तो यहाँ पर गिवन है हॉल्स को यूज़ किया जाता था to celebrate the marriage of deities. अब यहाँ पर देखो ये नहीं बोला ओनली, ठीक है, ओनली बोलते तो गलत हो जाता, ओनली यहाँ पर बोलते तो गलत हो जाता क्योंकि इसको और भी चीज़ों के लिए यूज़ किया जाता था। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जो झूला झुलाने के लिए, स्विंग करने के लिए जो भी यहाँ पर डीटीज़ हैं, यहाँ पर म्यूजिक के, डांस के, ड्रामा के प्रोग्राम भी होते थे, राइट, उनके लिए भी हॉल्स को यूज़ किया जाता था। Question number 14, which was the most frequently depicted animal at Harappan civilization. तो कौन सा मोस्ट फ्रीक्वेंटली जो कि हमें मिलता है देखने को डिपिक्टेड एनिमल है at Harappan civilization? Elephant, unicorn, rhino, tiger. So यहाँ पर है वो यूनिकॉर्न, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। Question number 15, identify the best reason for considering king Ashoka as Devampiya and Piyad और पियादशी बाय हिज सब्जेक्ट्स। तो हम क्यों यहाँ पर अशोका को देवम पिया पियादशी बोल रहे हैं? देखो देवम पिया का मतलब होता है देवों में प्रिय है, beloved of the gods, and यहाँ पर प्लीजेंट टू बी होल्ड, पियादशी का मतलब प्लीजेंट टू बी होल्ड यानी कि दिखने में एक सुखद लगने वाला व्यक्ति, ठीक है, जिसका बिहेवियर थोड़ा काइंड हो। तो यहाँ पर हम क्यों बोल रहे हैं अशोका को? क्योंकि इन्होंने काम किया, ही worked for the wellbeing of society through Dhamma. ये धम्म की पॉलिसी लेकर आते हैं एंड इसको स्प्रेड करने के लिए धम्म महामत्ता नाम के ऑफिसर्स को भी अपॉइंट करते हैं, इसलिए हम बोलते हैं, ठीक है। So he worked for the wellbeing of society through Dhamma. Dhamma के थ्रू इन्होंने क्या किया, जो सोसाइटी है उसमें वेलबींग करने की कोशिश करी and to spread the message of Dhamma ही यहाँ पर क्या करते हैं, वो धम्म महामत्ता के जो नाम के ऑफिसर्स हैं उनको अपॉइंट करते हैं ताकि धम्म का यहाँ पर एक तरीके से जो है धम्म का जो मैसेज है वो यहाँ पर स्प्रेड करे। Question number 16, which of these Buddhist text deal with philosophical matters. तो यहाँ पर कौन सा बुद्धिस्ट टेक्स्ट है जो कि डील करता है विद द फिलोसॉफिकल मैटर्स? तो ये सभी के सभी बुद्धिस्ट टेक्स्ट गिवन है, ठीक है। तो यहाँ पर deal with the philosophical matters that is Abhidhamma Pitaka.
विनय पिटक के अंदर यहाँ पर जो भी संघ को ज्वाइन करेगा उसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशन लिखे हैं। सूत पिटक के अंदर टीचिंग्स लिखी हैं गौतम बुद्ध की, और यहाँ पर Abhidhamma Pitaka deal with the philosophical matters, और यही है त्रिपिटक, ठीक है, तीन पिटक, तो यानी कि हम बोल सकते हैं थ्री बास्केट्स, ठीक है, थ्री बास्केट्स हैं ये। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको दो बुद्धिस्ट टेक्स्ट भी और मिल जाएंगे, ठीक है, आपको उनके बारे में भी पता होना चाहिए। एक तो यहाँ पर है, ठीक है, दीपवंश, उसके साथ साथ दूसरा यहाँ पर महावंश, ठीक है, आपको पता होना चाहिए, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं 17 की तरफ। How many chapters is Kitabul Hind divided into? तो किताबुल हिंद को अल बिरूनी ने लिखा है, he came from Uzbekistan in the eleventh century, and ये डिवाइडेड है किसमें, 80 चैप्टर्स के अंदर, और यहाँ पर ये अरेबिक लैंग्वेज में लिखी गई है, A R A B I C Arabic, right. Question number 18, identify the Bhakti traditions which favoured widow remarriage. तो कौन सा भक्ति ट्रेडिशन फेवर करता है कि विडो की रिमैरिज होनी चाहिए? तो वो यहाँ पर अलवर्स हैं, नयानर्स हैं, लिंगियात्स हैं, या फिर सिद्धास हैं। तो यहाँ पर लिंगियात्स हैं, ठीक है, वीरा शैवास हैं जो कि फेवर करते थे कि विडो की रिमैरिज होनी चाहिए, पोस्ट प्यूबर्टी मैरिज को सपोर्ट करते हैं और कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट में थे, ठीक है। एंड इसको लेड करते हैं, it was it was a kind of movement which was started in Karnataka and led by a Brahmin called Basavanna. Question number 19, arrange the following dynasties of Vijayanagar empire in chronological order में आपको लगानी है, ठीक है। तो देखो पहले कौन सी डायनेस्टी थी, सो पहले थी संगम डायनेस्टी, ठीक है, ए, उसके बाद सालुवा, उसके बाद डी हो जाएगा अपना, उसके बाद यहाँ पर तुलुवा जहाँ से कौन बिलोंग करते थे, कृष्ण देवा राया, राइट। एंड उसके बाद यहाँ पर लास्ट में अरावीडू डायनेस्टी, तो ए डी सी बी, तो ए डी सी बी कहाँ है, ए डी सी बी, तो यहाँ पर हमारा थर्ड नंबर का आंसर हो जाएगा ए डी सी बी, ठीक है। आप तुलुवा डायनेस्टी आपको याद रखना है, Krishna Deva Raya, he was the he was the one of the powerful ruler of Vijayanagar empire. Question number 20, यहाँ पर जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कौ, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन 1915 में बनती है? Muslim League, Hindu Mahasabha, Unionist Party, both 2 and 3। So यहाँ पर है हिंदू महासभा बनती है 1915 के अंदर, मुस्लिम लीग 1906 के अंदर बनती है, ठीक है, और इंडियन नेशनल कांग्रेस 1885 के अंदर। इतना आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 21 है, एजर्शन गिवन है, the field had two set of furrows at right angle to each other, reason given है single crop was grown by Harappans. तो देखो यहाँ पर ये गिवन है, पहले आपको यहाँ पर देखो दो स्टेप आप फॉलो करोगे। पहले स्टेप के अंदर यहाँ पर आप पता लगाओगे कि जो यहाँ पर ये जो हम बोल सकते हैं एजर्शन रीजन करेक्ट है या नहीं है, ठीक है। तो जो फील्ड होती थी उसमें दो सेट ऑफ फरोज होते थे जो कि राइट एंगल पे इंटरसेक्ट करते थे एक दूसरे को, सही है। जो सिंगल क्रॉप है उसको ग्रो किया जाता था हड़प्पन्स के द्वारा, नहीं सिंगल क्रॉप नहीं बल्कि यहाँ पर टू क्रॉप्स को ग्रो किया जाता था। तो यहाँ पर A is true and R is false, तो यहाँ पर हमारा सी आंसर होगा A is true and R is false. अगर ये भी सही होता तो आप स्टेप 2 के अंदर दोनों के बीच में कनेक्शन बिल्ड करोगे कि क्या रीजन एजर्शन को एक्सप्लेन कर रहा है या नहीं कर रहा।
क्वेश्चन नंबर 22 है, which of the following statement जो कि इनकरेक्ट है बतानी है आपको, इस पे ध्यान रखना क्या पूछा है, करेक्ट पूछा है या फिर इनकरेक्ट पूछा है। तो बुद्धिस्ट टेक्स्ट के अंदर कितने, अ, 66 सेक्ट स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, डिबेट्स यहाँ पर कुतागरशाला में होती थी, many teachers of this sect such as Mahavira and Buddha question करते हैं अथॉरिटी ऑफ वेदास को। उसके बाद they also emphasized individual agency suggesting that man and women could strive to attain liberation from the trials and tribulations of worldly existence. तो यहाँ पर देखो इनकरेक्ट हमारा ए है, बिकॉज बुद्धिस्ट टेक्स्ट के अंदर 64 सेक्ट्स के बारे में मेंशन है, यानी कि सेक्ट्स मतलब स्कूल ऑफ थॉट्स के बारे में, तो यहाँ पर हमारा ए इनकरेक्ट होगा। बाकी डिबेट्स कुतागरशाला में होती थी, बाकी ये दोनों भी हमारे सही हैं, right. Question number 23, which of the statement correct है according to the rulers of Vijayanagar empire. तो जो विजयनगर के किंग्स हैं वो कम्पीट करते थे कंटेम्प्रेरी रूलर्स के साथ में। अ, यहाँ पर देखो रूलर्स के बारे में बात हुई है, रूल्स नहीं रूलर्स। तो यहाँ पर Vijayanagar kings compete with the contemporary rulers on their northern frontier, including the sultans of the Deccan and Gajapati rulers of Odisha for the fertile, uh, river valley and resources. और उसके बाद यहाँ पर हम बोल सकते हैं सही बात है, लड़ाई झगड़े होते रहते थे, ठीक है। The rulers of Vijayanagar borrowed concept and building techniques which they then developed further. और जो रूलिंग एलाइट्स है वो क्या करते थे, यहाँ पर जो टेम्पल्स हैं उनको पैट्रोनेज भी दिया करते थे, जैसे कि टेम्पल्स के बारे में बात की जा रही है, बृहदेश्वरा टेम्पल थंजावुर के अंदर, एंड यहाँ पर चेनकेशवा टेम्पल बेलूर के अंदर। The rulers of Vijayanagar who called themselves Piyadasi built on these traditions and carried them as we will see literary to new heights. तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है आपको बताना है। देखो यहाँ पर अगर बात की जाए ना तो डी एलिमिनेट हम कर सकते हैं, बिकॉज यहाँ पर अपने आप को वो रायास बोलते थे, ठीक है, रायास बोलते थे ना कि पियादसी। तो यहाँ पर डी हमारा एलिमिनेट हो जाएगा, इसमें भी डी गिवन है, इसमें भी और यहाँ पर इसमें भी। ऑटोमेटिक हमारा 2 करेक्ट होगा, आप यहाँ पर देख सकते हो तीनों स्टेटमेंट हमारी सही है, ठीक है। मैंने एक्सप्लेनेशन अपने चैनल पे प्रोवाइड की हुई है, आई होप आपने उनको देखा या फिर आपने खुद से पढ़ा है, आपको पता चल जाएगा कि ये स्टेटमेंट सही क्यों है, right. Question number 24, dash was a scriptorium where the emperor's collection of manuscripts was preserved. तो यहाँ पर जो एम्परर की मनुस्क्रिप्ट होती थी उनको कहाँ पर प्रिजर्व किया जाता था? किताब खाना, कारखाना, fort, none of the above. So यहाँ पर किताब खाना के अंदर, ठीक है, library. Question number 25, process of manuscript production in the Mughal court included which of the following. तो क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होती थी तो बताओ मुझे। सारी की सारी चीज़ें इंक्लूड होती थी इसके अंदर, यानी पेपर मेकर जो कि क्या करते थे, फोलियोज प्रिपेयर करते थे, स्किल राइटर हम जिनको काली कैलीग्राफर्स भी बोल सकते हैं, ये कॉपी करते थे टेक्स्ट को, गिल्डर्स क्या करते थे, पेट को इल्यूमिनेट करते थे, राइट। उसके साथ साथ आपको पेंटर्स भी देखने को मिल जाएंगे, और यहाँ पर बुक बाइंडर्स, ठीक है, बुक बाइंडर्स भी मिल जाएंगे। तो पेंटर्स पेंट करेंगे, बुक बाइंडर्स क्या करेंगे, बुक को बाइंड करेंगे। तो ये सभी के सभी हमें लोग मिल जाते थे जो कि क्या करते थे, मनुस्क्रिप्ट को, जो मनुस्क्रिप्ट है उसको प्रोड्यूस करने में हेल्प क्या करते थे, ठीक है, उस, उस प्रोसेस में इन्वॉल्व रहते थे। और अकबर का एक फेवरेट स्टाइल ऑफ राइटिंग भी था नस्तालीक।
Nastaliq was a Akbar's favourite style of writing and with long horizontal strokes, इसमें लॉन्ग हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक्स होते थे। Question number 26, dash of Bombay demanded justice for women, not reserved seats और सेपरेट इलेक्टोरेट। तो बॉम्बे की कौन सी पर्सन है जो कि डिमांड करती है जस्टिस मिलनी चाहिए वीमेन को और रिजर्व सीट की बात नहीं करती, ना ही वो सेपरेट इलेक्टोरेट की बात करती। तो इनमें से कौन सी है? यहाँ इनमें से है Hansa Mehta. Question number 27, which viceroy officially moved his council to Shimla? तो कौन से वाइसरॉय ऑफिशियली मूव करते हैं अपनी काउंसिल को टू शिमला? तो ये किया जाता है कब? 1864 के अंदर, and it was done by the John Lawrence. Question number 28, why were hill stations important for the colonial economy due to the setting up of? तो यहाँ पर जो हिल स्टेशंस हैं वो इंपॉर्टेंट होते थे कॉलोनियल इकोनॉमी के लिए। क्यों होते थे? क्योंकि यहाँ पर due to setting up of tea and coffee plantation, tea and jute plantation, banana and coffee plantation, jute and banana plantation. So coffee, tea and coffee plantations. Question number 29, which of the following is not correct? यहाँ पर इनमें से कौन सा नॉट करेक्ट यानी कि इनकरेक्ट गलत है। कलकत्ता को ब्रिटिशर्स ने स्टैब्लिश किया, जो सूरत पोर्ट है उसका डिक्लाइन हो जाता है यहाँ पर सिक्सटीन सेंचुरी में। तीन मेजर प्रेसिडेंसी सिटीज थी और ब्रिटिश इंट्रोड्यूस करते हैं many new architectural design in India. देखो यहाँ पर अगर बात की जाए कि कलकत्ता को यहाँ पर जो हम बोल सकते हैं स्टैब्लिश किया जाता है ब्रिटिशर्स के द्वारा, यहाँ पर जो सूरत है उसका यहाँ पर डिक्लाइन नहीं होता सिक्सटीन सेंचुरी में, ये इनकरेक्ट है। तो हमारा आंसर इसका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इनकरेक्ट पूछा है। और यहाँ पर तीन मेजर प्रेसिडेंसी सिटीज़ कौन कौन सी थी? तो यहाँ पर हमें मिलेगा देखने को, एक तो मुंबई हो गई, ठीक है, उस टाइम पे बॉम्बे बोलते थे, तो यहाँ पर मैं बॉम्बे बोलूँगा, बॉम्बे, मद्रास एंड यहाँ पर कलकत्ता, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं मैप ड्रॉ करने की कोशिश करूँ तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा बॉम्बे, ठीक है, here it is Madras and here it is Calcutta, ठीक है। मैंने साउथ इंडिया का मैप ड्रॉ किया है। क्वेश्चन नंबर 30 यहाँ पर है, high pitched roofs, pointed arches and detailed decorations are features of which style of architecture? तो ये सभी के सभी किस यहाँ पर जो स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर है उसके फीचर्स हैं, Indian style, neo classical, neo gothic, Indo Saracenic style. तो आपको बताना है। सो करेक्ट आंसर है नियो गोथिक। नियो गोथिक के अंदर आपको हाई पिच्ड रूफ्स देखने को मिलेंगी, पॉइंटेड आर्चेज होते हैं और डेकोरेशंस भी बहुत डिटेल होता है, right. Question number 31, lottery committee को लाया गया क्या करने के लिए? डेवलप करने के लिए Calcutta, Bombay, Madras, Delhi. So to develop Calcutta the lottery committee was formed. Question number 32, assertion given है, the buildings and architectural style threw an invaluable light at many things and provided us an important information about the ideal building. Reason given है, these buildings also explain the perspective and view points of those who constructed these buildings. दोनों के दोनों सही हैं, दोनों यहाँ पर बात करते हैं कि जो बिल्डिंग्स और आर्किटेक्चरल स्टाइल है वो एक इनवैल्यूएबल लाइट थ्रो करते हैं, ठीक है, किसके ऊपर? मैनी थिंग्स के ऊपर, और प्रोवाइड करते हैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उस बिल्डिंग के बारे में, ठीक है, अबाउट द आइडियल बिल्डिंग, जो आइडियल बिल्डिंग है उसके बारे में। और ये बिल्डिंग एक्सप्लेन करता है जो पर्सपेक्टिव क्या है और व्यू पॉइंट क्या है जिसने उसको कंस्ट्रक्ट किया है। तो दोनों के दोनों सही हैं, ठीक है, दोनों के दोनों सही है, and R is the correct explanation of A.
क्वेश्चन नंबर 33, देखो आपको ना फैक्चुअल क्वेश्चन मिल जाएंगे, क्रोनोलॉजी वाले क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो बहुत तरह के क्वेश्चन आएंगे। सबसे बढ़िया तरीका है अपनी बुक को रीड करो, ठीक है, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहां से मिल जाएगी। उससे आपको शॉर्ट नोट्स बनाने, राइट, शॉर्ट नोट्स आप बना सकते हो। और यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, उसके बाद उससे रिलेटेड आपको क्या करना है, बुक को रीड करना है, MCQs की फिर आपको प्रैक्टिस करनी है, ताकि आपको पता चले कि आपने जो पढ़ा है आपको आता है, कितना आता है, ठीक है। तो आपको उसकी प्रैक्टिस करनी है, तो बुक को अच्छे से रीड करो, ठीक है, उसके बाद MCQs को प्रैक्टिस करो। इस तरीके से आप करके चलोगे तो आपका एक भी MCQ नहीं छूटेगा, राइट। डायरेक्ट एक्शन डे को सेलिब्रेट किया जाता है कब? सो ये किया जाता है 16 अगस्त 1946 के अंदर, ठीक है। डायरेक्ट एक्शन डे डिक्लेयर किया जाता है मुस्लिम लीग के द्वारा कि अब कुछ भी हो जाए हमें पाकिस्तान चाहिए। उसकी यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा कि, अ, कई सारी किलिंग्स होती हैं इस दिन, राइट। इसको ग्रेट कलकत्ता किलिंग भी बोलते हैं, 16 अगस्त 1946। 34 यहाँ पर क्या देखो, इसको याद रखने का तरीका, एक साल पहले हमारे इंडिपेंडेंस से, हमें इंडिपेंडेंस 15 अगस्त को मिलती है, तो आप तरीका लगा सकते हो 1947 को, आप इसमें एक ज़्यादा जोड़ दो 16 अगस्त, ठीक है, 1946, इसमें कम कर दो, राइट। तो आपको ऐसे याद रखना है। Question number 34, the event that brought the British Raj in India to its knees was. तो यहाँ पर ब्रिटिश राज को एक तरीके से घुटनों पे ला देता है कौन? पाकि यहाँ पर Pakistan resolution, quit India movement, second world war, provincial elections. So that was the quit India movement, ठीक है। क्विट इंडिया मूवमेंट 1940, यहाँ पर हम बोल सकते हैं 2 का। ये क्या करता है, एक तरीके से हम बोल सकते हैं बहुत तगड़ा मूवमेंट था, डू एंड डाई का स्लोगन दिया गया। काफ़ी यहाँ पर जो यंग जनरेशन है वो बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करती है इस मूवमेंट के अंदर। क्वेश्चन नंबर आपको देखो बाकी सभी के बारे में पता होना चाहिए, यहाँ पर मैं थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। चंपारण सत्याग्रह 1917 का प्लीज़ लिख लो आप, ठीक है। उसके साथ यहाँ पर खेड़ा, खेड़ा यहाँ पर सत्याग्रह एंड अहमदाबाद मिल स्ट्राइक 1918 की, ठीक है। उसके बाद Rowlatt act and Rowlatt satyagraha and Jallianwala Bagh incident 1919 का। उसके बाद खिलाफत मूवमेंट 1919 टू 1920 हम बोल सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर मतलब 1919 से लेकर 1920 के बीच में यहाँ पर स्टार्ट हुआ non cooperation movement 1920, civil disobedience movement 1930 आपको पता होना चाहिए, और सॉल्ट मार्च भी 1930 होगा, ठीक है। और यहाँ पर क्विट इंडिया मूवमेंट 1942। ये कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मूवमेंट्स के बारे में पता होना चाहिए। 35 क्वेश्चन नंबर है, which of the following options incorrect है। तो यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू फेवर कर रहे थे स्ट्रॉन्ग सेंटर का, B R Ambedkar was the chairman of the drafting committee, constituent assembly pass the constitution on twenty six November 1949, Hindi was made national language, नहीं, हिंदी को नेशनल लैंग्वेज नहीं बनाया जाता, इंडिया की इवन कोई नेशनल लैंग्वेज है ही नहीं। और जवाहरलाल नेहरू फेवर कर रहे थे स्ट्रॉन्ग सेंटर को, बी आर अंबेडकर जैसा कि मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में कि he was the chairman of the drafting committee. देखो अगर आपके एग्जाम में यहाँ पर आता है अडॉप्ट पूछा है यहाँ पर, ठीक है, अडॉप्ट का आता है या फिर पास्ट का आता है, कहाँ पर गिवन है, ये रहा पास्ट का गिवन है, अडॉप्ट का गिवन है, तो आप 26 नवंबर 1949 लगा के आओगे। लेकिन अगर यहाँ पर इफेक्ट में कब आया, फोर्स में कब आया, अगर ये गिवन है तो आपको 26 यहाँ पर जनवरी 1950 एग्जाम में लगा के आना है।
यहाँ पर 36 नंबर का क्वेश्चन है, the Lahore session of Muslim League in 1940 was presided over by. तो जो लाहौर सेशन था मुस्लिम लीग का 1940 के अंदर, उसको प्रिजाइड किया किसने? सो प्रिजाइडेड बाय यानी प्रेसिडेंट कौन थे? मोहम्मद अली जीना। लाहौर सेशन के अंदर एक क्या किया गया, पाकिस्तान जो हम बोल सकते हैं पाकिस्तान रिजोल्यूशन, जिसको लाहौर रिजोल्यूशन है उसको पास किया गया, जिसके अकॉर्डिंग यहाँ पर पाकिस्तान की डिमांड ऑफिशियली हो जाती है कि अब हमें सेपरेट कंट्री चाहिए पाकिस्तान, ऑफिशियली, ऑफिशियली डिमांड हो जाती है, ठीक है, इन दी लाहौर सेशन 1940 का, जिसको प्रिसाइड कौन करते हैं? Mohammad Ali Jinnah. Question number 37, which of the following statement incorrect है रिगार्डिंग द पार्टीशन ऑफ इंडिया। तो पीपल यहाँ पर होमलेस हो जाते हैं, अपने सारे एसेट्स को यहाँ पर खो देते हैं, वीमेन को मिसट्रीट किया जाता है, यानी कि सभी के सभी हमें देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर स्टेटमेंट सही है regarding the partition of India, तो इसका आंसर डी होगा कि कौन सी इनकरेक्ट है, नन ऑफ द अबव, सारी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 38 एजर्शन गिवन है कि बंगाल का पार्टीशन क्या रहा था 1905 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा, और वो यहाँ पर ही साइड बंगाल को पार्टीशन हो रहा है, मतलब वो बोलते हैं कि बंगाल का हम पार्टीशन कर रहे हैं because of the administrative problems. Reason दिया जाता है कि जो रियल ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, मतलब रीजन में गिवन है कि द रियल ऑब्जेक्टिव क्या था ब्रिटिश का, वो ये था कि एक तरीके से डिसयूनिटी क्रिएट करनी है, यानी कि जो हम बोल सकते हैं जो यूनिटी है हिंदू मुस्लिम के बीच में उसको ब्रेक करना है। तो दोनों सही है and R is the correct explanation of A, both A and R is true and R is the correct explanation of A कि बंगाल का पार्टीशन 1905 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा होता है, और यहाँ पर बंगाल का पार्टीशन क्या रहा था ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स, ठीक है, मतलब वो ऐसा बोलते हैं, लेकिन जो रियल ऑब्जेक्टिव था वो था कि जो डिसयूनिटी है वो लेकर आना, डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को एक तरीके से यहाँ पर, अ, यूज़ किया जाता है यूनिटी को ब्रेक करने के लिए। तो यहाँ पर 1905 में होता है by the Lord Curzon, he was the viceroy of India from 1899 to 1905। Question number 39 यहाँ पर एजर्शन गिवन है कि partition caused at, uh, very, at very large scale violence, thousands of people were killed, innumerable women were raped and abducted. Reason there was a large scale displacement of people across the border, millions were uprooted and transformed into refugees. In all approximately 15 million had to move across the newly created borders. तो दोनों के दोनों सही है एंड दोनों के बीच में कनेक्शन भी है, both A and R is true and R is the correct explanation of A, because यहाँ पर देखो दोनों पार्टीशन के बारे में बता रहे हैं, पार्टीशन के इंपैक्ट के बारे में ही बता रहे हैं कि लार्ज स्केल वायलेंस हुआ, काफ़ी लोगों ने यहाँ पर एक तरीके से बॉर्डर को यहाँ पर क्रॉस किया, डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो दोनों सही है and R is the correct explanation of A. Question number 40, out of the given options choose the most appropriate information about Ajivikas. तो आजीविकास के बारे में आपको बताना है। तो देखो आजीविकास को फैटलिस्ट बोला जाता है। Ajita Kesakambali belong to Ajivika sect. Ajivika monks and nuns took 5 vows. Ajivikas believe that everything is predetermined. देखो ये तो हमने पढ़ा है ना कि आजीविका, अ, यहाँ पर नहीं बोलते, जैन मंक्स यहाँ पर और नन्स 5 वॉज लेते हैं, तो 3 तो नहीं हो सकता, 3 को एलिमिनेट कर दो, यानी ये भी नहीं हो सकता बिकॉज करेक्ट पूछा है, और ये भी नहीं हो सकता। आपको जो एलिमिनेशन टेक्निक है उसका यूज़ करना है। 1 दोनों में कॉमन है, यानी कि 1 तो है, 1 हमारा सही है। और देखो फैटलिस्ट इसलिए बोलते हैं बिकॉज इनका मानना है कि हर चीज़ पहले से डिसाइडेड है, ठीक है, तो यहाँ पर 1 एंड 4, तो 1 and 4 will be the correct answer. तो 40 का जो हमारा आंसर होगा that will be A. Question number 41, name the poet sant who belong to Nirgun Bhakti tradition. Nirgun मतलब विदाउट एट्रीब्यूट्स, ठीक है, निर्गुण विदाउट एट्रीब्यूट्स। तो मीराबाई, कबीर, गुरु नानक, सूरदास, रविदास। मीराबाई को एलिमिनेट कर दो because he belong to the, यहाँ पर हम बोल सकते हैं सगुण भक्ति ट्रेडिशन। तो ए को एलिमिनेट कर देंगे, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ठीक है। अब देखो C and E, C and E इन दोनों में कॉमन, यानी सी और ई तो होगा, ठीक है। अब बी के बारे में पता लगाओ, या तो बी सही या फिर डी सही है, तो बी या फिर डी। तो बी यहाँ पर क्या है, कबीर, यस कबीर सही होंगे, डी सही नहीं होगा बिकॉज सूरदास भी कृष्णा को एक तरीके से कृष्णा की पूजा किया करते थे, लॉर्ड कृष्णा की। तो जो हमारा करेक्ट आंसर होगा 41 का, वो हमारा क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, बी सी ई, ठीक है। तो यहाँ पर बी और यहाँ पर ये B Kabir and C Guru Nanak and E Ravidas belong to the Nirgun Bhakti tradition. Question number 42 है, arrange the following events in chronological order. अब देखो ऐसे वाले क्वेश्चंस को आपको करने के लिए डेट्स पता होनी चाहिए, ठीक है। तो डेट्स पर यहाँ पर हम, अ, एक तरीके से लिखता हूँ मैं, उसके बाद यहाँ पर हम अरेंज करेंगे। तो एक्वायरिंग ऑफ दीवानी ऑफ बंगाल, तो दीवानी राइट्स कब मिलते हैं, जब बैटल ऑफ बक्सर, देखो बैटल ऑफ बक्सर यहाँ पर 1764 को होता है, ठीक है। और यहाँ पर 1764 के अंदर बैटल ऑफ बक्सर होगा। 1765 के अंदर ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद साइन होती है एंड उसी के अंदर दीवानी राइट्स मिल जाते हैं किसको, यहाँ पर बंगाल, बंगाल की दीवानी राइट्स अंग्रेजों को मिल जाते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी को मिल जाते हैं। संथल रिबेलियन 1855-56 के अंदर होता है, ठीक है। रिबेलियन होता है पीजेंट्स का इन डेक्कन विलेजेस, ये 1875 के अंदर होता है। परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम 1793 के अंदर आता है और रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के अंदर आता है, ठीक है। अब हमें क्रोनोलॉजी में लगा देने हैं, तो सबसे पहले आपको कौन सा लग रहा है, तो सबसे पहले देख लो आप, ई सबसे पहले है, ठीक है। ई के बाद सबसे, अ, ई नहीं है सबसे पहले, 1765 वाला पहले होगा, ठीक है, ई नहीं होगा, सबसे पहले जो होगा दैट यहाँ पर होगा 1765, उसके बाद यहाँ पर 1773 वाला यानी कि ई, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर डी 1793 वाला, उसके बाद यहाँ पर B, uh, Santhal rebellion and then उसके बाद यहाँ पर rebellion by peasants in Deccan villages, तो यहाँ पर सी वाला 1875 वाला, तो ए ई डी बी सी, तो ऐसा कुछ गिवन है, A E D B C, yes D, तो 42 का जो हमारा करेक्ट आंसर होगा that will be D. Question number 43, arrange the following historical incidents in chronological order. तो इनको भी आपको क्रोनोलॉजी में लगाना है, तो आपको डेट्स पता होनी चाहिए। तो सी पॉइंट्स यहाँ पर म्यूटिनी स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर, अ, मेरठ के सी पॉइंट्स 1857 के अंदर, अवध का एनेक्सेशन 1856 के अंदर होता है, वाजिद अली शाह को भेज दिया जाता है। सती सिस्टम को एबोलिश किया जाता है यहाँ पर, अभी मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले 1829 के अंदर। सब्सिडरी अलायंस को इंपोज किया जाता है अवध के अंदर 1801 में। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखो क्रोनोलॉजी ऐसी बन रही है हमारी, डी, ठीक है, फिर हमारा सी हो जाएगा, फिर उसके बाद यहाँ पर बी है एंड देन ए, तो यहाँ पर डी सी बी ए, तो डी सी बी ए कहाँ पर दिख रहा है, डी सी बी ए, यानी बी हमारा आंसर होगा, राइट।
Question number 44, name the rulers, और आपको पता होनी चाहिए कौन सी डेट इंपॉर्टेंट है, तो मैंने डेट्स के ऊपर ऑलरेडी वीडियो अपलोड की हुई है। देखिए जो मैंने वीडियोस अपलोड की हुई है सीबीएसई के ऊपर, वो वीडियोस आपके इस एग्जाम में भी हेल्प करेंगी, तो प्लीज़ उन वीडियोस को जाके चैनल पर से देख लेना। क्वेश्चन नंबर 44 है, नेम द रूलर जो कि हार जाते हैं बैटल ऑफ प्लासी में 1757 के अंदर जो होता है by the British officer Robert Clive. तो that was the Mir Jafar, Mir Bakshi, Mir Qasim and Mir, uh, Mir नहीं Sirajuddaula. So that was the Sirajuddaula. Question number 45 correctly match करना है आपको लीडर्स विद देयर कंट्रीज, तो अटैम्प्ट करते हैं इसको। महात्मा गांधी यहाँ पर इंडिया, ठीक है, हो चिन मिन यहाँ पर Vietnam and George Washington America and Garibaldi यहाँ पर इटली। तो इसका आंसर क्या होगा? सो द 45 का करेक्ट आंसर होगा, तो यहाँ पर आप ऐसे लिख लो ए, ठीक है, यहाँ पर मेंशन ये A B C and D. तो जो ए होगा, ठीक है, उनका क्या है इंडिया, यानी कि ए का 3। उसके बाद यहाँ पर जो बी है उसका क्या होगा गैरीबल्डी, तो गैरीबल्डी यहाँ पर हमने इटली की तरफ लगाया, ठीक है, इटली 4 में गिवन है। उसके बाद हो चिन मिन सी वियतनाम, तो वियतनाम सेकंड में गिवन है। एंड यहाँ पर जो डी है उसका फोर्थ, फोर्थ नहीं फर्स्ट अमेरिका, ठीक है। तो three four, three four two one, three four two one, three four two one. तो यहाँ पर जो 45 का आंसर होगा that will be D 3 4 2 1, right. Question number यहाँ पर अब हमारे देखो आपको ना ऐसे पैसेज भी देखने को मिलेगा, आपको इसको रीड करना है और उसके बाद जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको अटैम्प्ट करना है, ठीक है। तो आप इसको पॉज करके रीड कर लो, यहाँ पर मैं एक तरीके से आपके लिए क्वेश्चंस बता दे रहा हूँ, तो सिंपल वर्ड्स में यहाँ पर गिवन है, ठीक है, आप इसको रीड कर लो, उसके बाद इन क्वेश्चंस को आपको अटैम्प्ट करना है। आई होप आपने इसको रीड कर लिया होगा। चलिए फिर मैं रीड कर देता हूँ आपके लिए एक बार। यहाँ पर देखो क्या होता है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बाद महात्मा गांधी फोकस करते हैं अपने सोशल रिफॉर्म वर्क के ऊपर। 1928 के अंदर वो कोशिश करते हैं कि वो पॉलिटिक्स में वापस से आ जाएं। उस टाइम पे क्या हो रहा था, ऑल इंडिया कैंपेन हो रहा था, मतलब जो साइमन कमीशन है उसके अगेंस्ट में कैंपेन हो रहा था, जो कि इंग्लैंड से इंडिया में भेजा जाता है, ठीक है। गांधी जी इसमें पार्टिसिपेट नहीं करते, ना ही वो बारडोली सत्याग्रह जो कि उस टाइम पे हो रहा था उसमें पार्टिसिपेट करते, बस वो अपनी ब्लेसिंग दे देते हैं। उसके बाद 1929 के अंदर क्या होता है, कांग्रेस का एनुअल सेशन होता है लाहौर के अंदर, ठीक है। अब ये जो मीटिंग है ये इंपॉर्टेंट होती है दो चीज़ों की वजह से, बिकॉज यहाँ पर क्या होता है, पहली चीज़ जवाहरलाल नेहरू को प्रेसिडेंट बना दिया जाता है, ठीक है, और यहाँ पर उसके साथ साथ पूर्ण स्वराज की डिमांड यहाँ पर होती है, यानी कि अब हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। उसके बाद 26 जनवरी 1930 को हम इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर महात्मा गांधी जी चाहते थे कि इसको एक तरीके से प्रॉपर तरीके से बनाया जाए, ठीक है। ये बहुत अच्छा होगा कि अगर हम यहाँ पर जो डिक्लेरेशन है इंडिपेंडेंस का वो पूरे विलेजेस करेंगे, सारी सिटीज़ करेंगी, एक ही टाइम पे करेंगी, तो इस प्रकार से बातें हुई हैं, आप इसको रीड कर सकते हो, राइट। क्वेश्चन नंबर 46 इसमें से पूछा हुआ है, ये बहुत ईजी होते हैं, आपको इसमें से रीड करना है एंड आपको आंसर्स मिल जाएंगे, राइट।
In December 1929 who was appointed as the president of the Indian National Congress? तो कौन अपॉइंट, किसको अपॉइंट किया गया president of the Indian National Congress? So that was the given है इसके अंदर यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 47, पूर्ण स्वराज को ऑब्जर्व किया जाता है यहाँ पर 26 जनवरी 1930 को। एनुअल जो सेशन होता है इंडियन नेशनल कांग्रेस का वो किस प्लेस पे होता है? तो 1929 का हमने पढ़ा है कौन सा सेशन होता है, लाहौर सेशन, तो लाहौर के अंदर। क्वेश्चन नंबर 49 है, what proclamation of commitment had been taken in Indian National Congress session in December 1929? किसके बारे में बात होती है? तो पूर्ण स्वराज के बारे में बात होती है। एंड द लास्ट क्वेश्चन है कि ऑल इंडिया कैंपेन होता है किसके अपोज में? ऑल वाइट साइमन कमीशन के अपोज में, जो कि इंग्लैंड से भेजा जाता है इंडिया में, कब? सो, इसको भेजा जाता है 1928 के अंदर, राइट। तो आई होप आपने क्वेश्चंस को अटैम्प्ट कर लिया होगा। ये थे क्वेश्चंस। अब देखो जो भी आपके गलत हुए हैं तो आपको उनको माइनस वन करना है एंड जो भी सही हुए हैं 5 आपको मार्क्स देने हैं, ठीक है। जिनमें देखो आपको लगता है बिल्कुल भी श्योर नहीं हूँ, गलत हो सकता है, तो उनको अटैम्प्ट मत करना, नेगेटिव की वजह से आप पीछे हो जाओगे। बाकी कोशिश करना कि आपको क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करना है, आपको उनके बारे में नॉलेज हो, चैप्टर्स को रीड कर लो, आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। अब यहाँ पर 250, देखो 50 इंटू फाइव कितना होता है, यहाँ पर 250, 250 मार्क का मैंने आपको ये टेस्ट दे दिया। आप मुझे अपना स्कोर कमेंट बताओ, डरना नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। अपना जो भी आपका एक तरीके से सिलेबस है, जो भी यहाँ पर 15 चैप्टर्स आ रहे हैं CUET एग्जाम के अंदर history में, बाकी आपके जो भी और डोमेन सब्जेक्ट है उनको अच्छे से बुक को रीड कर लो, ठीक है, वीडियो से समझ लो, और जो भी आपको लगता है कि कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है उनको अपनी नोटबुक में लिख लो और उनको आपको रिवाइज करते रहना है, ठीक है। आपके सारे MCQ सही होंगे। चलिए मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ऐसे ही आपको इंपॉर्टेंट कंटेंट मिलता रहेगा, ठीक है, CUET के रिगार्डिंग। चलिए फिर ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and as always God bless you all.